मुजियम में एक नए स्टैचू का उठाटन होने वाला है जबे हुए लावा से बना ये मिस्टीरियस स्टैचू हाल ही में म्यूजियम के क्यूरेटर मिस्टर कुपडेल को तिमबत के सबसे उचे बहारों पर मिला था एड्रियन सबसे पहले जान दो कि लेडी बग और कैट नवा जैसे सूपर हीरोस को अपने पावस मिलती है मिराकुलस नाम के माजिक जूल से तुमने कहा था कि तुम लेडी बग पर रिसर्च बंद करोगी जिससे उसके पहचान सीक्रेट ही रहे लेकिन इस रिसर्च का उसके पहचान से कोई संबन नहीं है मैं होक मौथ को बेन अकाप करने में लेडी बग की मदद करूँगी और शायद मुझे सूपर हीरोस होक मौथ और मिराकुलस के बीच का कनेक्शन मिल चुका है ओके मुझे यकीन है लेडी बग काट और और दूसरे मिराकुलस होल्डर स सदियों से आर्ट के जरिये दिखाय जा रहे हैं फिर किसी वज़े से वो गायब हो गए और दुनिया उनके बारे में फूल गई हमेज के बारे में तुबता है दे लेडी बग फ्रम एंशेंट एजिप्ट ये देखो अब ब्लाक नाइट या फिर ब्लाक कैट मिराकुलस होल्डर चलो और ये देखो कोई लेडी है या फिर बच अफ्लाइ सूपर हीरो और ये हर्क्यूलीज या फिर लायन मिराकुलस होल्डर ओके तो अब एक लायन मिराकुलस भी है तो लगे हाथ एक बनी मिराकुलस भी दिखा दो तुम्हें तो पता है उस जमाने में सकल्प्स पेंट होते थे राइट समय के साथ उनका पेंट गायब हो गया लेकिन माइक् से लगते थे पर अब सबसे खास बात इन सब आर्ट वर्ग में एक कॉमन बात है सब में एक ही सिंबल है देखो हर किसी पर है यह एक तरह का कोई सीक्रेट सुसाइटे एंबलम है मानो कोई ओर्डर ओव गार्डियन्स सूपर हिरोस पर नजर रख रहा था कई सदियों से मेरे डैट को मिले टिबेटन स्टैचू पर मौचू सिंबल जैसा नादले तुम ठीक हो मैं ठीक हूँ एड्रियन मुझे चक्कर आ गया था शायद हमें घर चलना चाहिए मेरे डैट के मुताबिक ये स्टैचू करीब 200 साल पुराना है लेकिन मेरी जानकारी के हिसाब से पिछले 200 सालों से मिराकुलस वाला कोई सूपर हिरो नहीं हुआ है यानि ये स्टैचू शायद मिराकुलस का आखरी सुराग है और फर कुछ मैंने पहले हौक मौट से लड़ने के लिए लेडी बॉग और कैट नोज साम्याए थे एकदम कूल मेरा वीडियो जरूर हौक मौट को पकड़ने के लिए लेडी बॉग की मदद करेगा रखो तुम अपनी थेयरीस को लेडी बॉग में पबलिश करने वाली हो आच्चुली वीडियो तो मैं पहले ही अपलोड कर चुकी हूँ दो मिस्ट्री ओप दो मिराकुलस एकदम ला जवाब है वाकई है है ना ला जवाब है जरूर लेडी बग भी इसे देखकर खुश होगी और हौक मौत भी मुझे जाना होगा मैं कुछ भूल गए मौह उपक करना भूल गए